हेलो फ्रेंड्स, ऑलमोस्ट रात का एक बज रहा है। बहुत कोई होंगे जो स्ट्रेस के वजह से वाकई जैसे अभी हम जाग रहे हैं वैसे कोई होगा जो अभी जाग रहा होगा स्ट्रेस के वजह से या कोई और भी प्रॉब्लम के वजह से, जॉब नहीं हो रहा इस वजह से, या फिर हज़ारों रीज़न होगा जागने का। अचानक दिमाग में एक बात आया, सोचे वीडियो बना लेते हैं, किसी का हेल्प होगा। बात यह है कि सबसे पहले ना डिसाइड करना ज़रूरी है। मेरे हिसाब से खुद को दो दिन, पाँच दिन, दस दिन टाइम दो। टाइम दे करके ना डिसाइड करो करना क्या है। ये रोज़ रोज़ का कि चलो ये करना है, फिर दो चार दिन के बाद चलो वो करना है, फिर कुछ दिन के बाद कुछ और करना है, फिर कुछ दिन के बाद कुछ और करना है, ऐसे नहीं होगा। फाइनली हम खुद परेशान हो गए अपने आप से कि रवि ऐसे नहीं होगा। कुछ दिन तुम कुछ और करेगा, कुछ दिन कुछ और करता है, कुछ दिन कुछ और करता है, अंत में जाके कुछ नहीं करता है। मेरे साथ भी ऐसा हो रहा है। अभी राइट now हम इसी सिचुएशन में हैं। आप लोग पूछते हैं कि सर व्हाट्सएप ग्रुप में भी एक्टिव नहीं है, यूट्यूब में भी एक्टिव नहीं है, क्यों नहीं है? यही रीज़न है, डिसाइड ही नहीं कर पा रहे हैं। रोज़ परेशान हो रहे हैं कि भाई क्या करें, लेकिन डिसाइड नहीं हो पा रहा है। इसलिए पता नहीं हमसे नहीं हो पा रहा है, लेकिन हम आप लोगों को बोलेंगे कि अगर आपसे हो पा रहा है तो आप पहले ये काम कीजिए, डिसाइड कीजिए करना क्या है। लाइफ में गोल सेट कीजिए, एम सेट कीजिए और सिर्फ उसी के पीछे भागिए। ये हर चीज़ के पीछे भागने से नहीं होगा। जो बंदा <clears throat> एक अच्छा फ़ोन नहीं सेलेक्ट कर पा रहा है दिन भर घूम घूम के, वो अपना करियर क्या सेलेक्ट करेगा? हम अपने आप को कह रहे हैं। आज पूरा दिन हम एक अच्छा फ़ोन ढूंढने में घुमा दिए, लेकिन नहीं मिला। अंत में क्या हुआ? वही हुआ जो मेरे लाइफ के साथ भी हो रहा है कि अंत में जाके कुछ नहीं मिल रहा है। मेहनत भरपूर होता है, सब कुछ भरपूर होता है, अंत में उसका रिटर्न के समय ही हम बैकफुट पे आ जाते हैं। अगर किसी के साथ भी ऐसा सिचुएशन हो रहा है तो सॉल्यूशन तो हमको पता है, लेकिन हम उसको उसको कर नहीं पा रहे हैं। अगर आप इसको कर पाइएगा तो हो सकता है आपका लाइफ बेटर होगा। करना ये है कि पहले डिसाइड कीजिए आपको करना क्या है, टाइम दे करके इत्मीनान से, और आपके लिए सक्सेस का क्या डेफिनेशन है आप पेज पे लिखिए इसको। अगर आपके लिए सक्सेस का डेफिनेशन एक हेल्दी बॉडी है, रोज़ एक्सरसाइज कीजिए, मतलब एक कंटिन्यू हैबिट बनाइए कि हमको रोज़ एक्सरसाइज करना है। अगर आपके लिए सक्सेस का डेफिनेशन एक अच्छा जॉब पाना है, तो निश्चित सब कुछ छोड़ करके आप उस जॉब के पीछे लग जाइए कि कैसे आप उसको हासिल कीजिएगा। अगर आपका लाइफ में सक्सेस का मतलब होता है कि आपका फैमिली खुश रहे, सब कुछ खुश रहे, सब कुछ एवरेज चलता रहे, तो उसके पीछे भागिए। अगर आपका लाइफ में सक्सेस का डेफिनेशन कहता है कि आप एक अच्छा बिजनेसमैन बन के रहिए, तो तो आप बिजनेस स्टार्ट कीजिए, आज के आज स्टार्ट कीजिए और सिर्फ उसी पे रहिए। ये नौकरी का तैयारी करना, इसके बाद फिर उसी के बीच में जो है, उसी के बीच में जो है फिर बिजनेस का भी सोचना, उसी के बीच थोड़ा सा अमीर बनने के बारे में भी सोचना, और उस बीच अगर हेल्थ ख़राब हो तो थोड़ा सा एक्सरसाइज करने के बारे में सोचना, ऐसे नहीं चलेगा। हम लोगों को अपना लाइफ में सक्सेस का क्या डेफिनेशन है ये पता होना चाहिए। सबके लिए ये डेफिनेशन अलग-अलग है। मेरे लिए हमको खुद ही नहीं पता चल पा रहा है क्या है, हम खुद ये डेफिनेशन को ढूंढ रहे हैं अपने लाइफ में। आप भी ढूंढिए और आप जितना जल्दी ये डेफिनेशन को क्लियर कर लीजिएगा, आप अपने लाइफ में बहुत आगे बढ़ना स्टार्ट कर दीजिएगा। देखते हैं आगे क्या होता है। चैनल पे बने रहिएगा, मिलते रहेंगे हम लोग भी। काफ़ी लंबा उम्र है, लंबा उम्र तक मिलेंगे अगर आप लोग साथ रहिएगा तो। लेकिन अगर आप भी अभी परेशान हैं और इस तरह का मोमेंट से गुजर रहे हैं, सबसे पहले अपना लाइफ का गोल जो है ना उसको फटाक से सेट कर लीजिए। बहुत ज़रूरी है गोल सेट करना, हर हाल में सेट कीजिए। ना मेरे से एक्सरसाइज हो रहा है, ना मेरे से पढ़ाई हो रहा है, ना हम यूट्यूब पे एक्टिव हैं, ना हम किसी को पढ़ा पा रहे हैं, ना हम पढ़ा करके अर्न कर पा रहे हैं। हर तरह से हम पिछड़ते जा रहे हैं। इसका सॉल्यूशन ढूंढना है। आप लोगों के पास कोई सॉल्यूशन है तो दीजिए।